स्वर और शब्द देने वाले, देश के भभीशे को दिशा देने वाले, हम सभी के प्रणास्रोत, स्रत्य अटल जी, अम नहीं रहे। अटल जी के रूप में भारत वर्ष ने आज अपना अनमोल अटल रत्नक हो दिया है। अटल जी का विरात व्यक्तित्व और उनके जाने का दुख दोनों ही शब्दों के दाएरे से परे हैं। वो एक जन्नायक, प्रखरवक्ता, ओजस्वी कवी, पत्रकार, प्रभाव साली, आंतरराष्टिय व्यक्तित्व के धनी और सबसे बढ़कर माभारती के सच्चे सपूत थे। उनके नीधन से एक यूग का अंत हो गया है। उनका नीधन संपूर्ण राष्ट के लिए अपुन्यक्षति है। मेरे लिए तो अटल जी का जाना पिता तुल्य सवरक्षक का साया सिर से उठने जैसा है। उन्होंने मुझे संगठन और शाषन दोनों का महत्व समझाया। दोनों में काम करने की शक्ती और सहारा दिया। वे जब भी मिलते थे पिता की तरह खुश होकर आत्मेता के साथ गले लगाते थे। मेरे लिए उनका जाना एक ऐसी कमी है जो कभी भर नहीं पाएगी। अटल जी ने अपने कुशल नेत्रूत पर और अभीरत संगर्ष के दबारा जनसंग से लेकर के भाजपा तक इन संगठनों को मजबूति के साथ खड़ा किया। उन्होंने भाजपा के विचारों और नीतियों को देश में जन जन तक पहुंचाने का कार्य किया। उन्ही के द्रड निश्चे और कठीन परिश्टम का परणाम है कि आज भाजपा की यात्रा यहां तक पहुंची है। अटल जी भले ही हमें छोड़कर चीज नेद्रा में लीन हो गए हो। लेनके उनकी वानी, उनका जीवन, उनकी साथगी, उनके विचार, उनका दर्शन। हम समस्त भारद वाश्यों के लिए हमेशा प्रेना देता रहेगा। उनका ओजस्वी, तेजस्वी और यशस्वी व्यक्तित्व, सदा हम देश वाश्यों का मारद रशन करता रहेगा। अपार शोक की इस घड़ी में, मेरी संवेदना, उनके परिवार और समस्त देश वाश्यों के साथ है। इस दुख की घड़ी में, मैटल जी के चरणों में, आधर पूर्वक अपने सद्धांज ले अर्पित करता हूँ। झाल झाल झाल